हलो और वेलकम फ्रेंट्स आईए देखते हैं कि हम पेमेंट बाउचर में कैसे एंट्री कर सकते हैं टैली में तो सबसे पहले टैली को ओपन कर लेता हूं मैं तो क्लिक करेंगे तो यह टैली ओपन हो जाएगा और अब हमें पेमेंट बाउचर में पेमेंट बाउचर में कौन में हम वही काम करेंगे खर्ची के लिए पेमेंट देंगे हम इसके अलावा बैंक वगरा में जो चार्ज लग ठीक है या फिर बैंक जो है SMS का चार्ज लेती है आप SMS सुना होगा आपने SMS जो आता है हमारे मोबाइल पर जब हम पैसा निकालते हैं विड्राव करते हैं या हमकार का पैमेंट हम करेंगे ठीक है सेगेंड पार्टी को ठीक है उसके वज में हम जोपिमेंटी करेंगे γे तो छलिए आगे हम देखते हैं आते हैं अगांटिंग बाउच cancer में और यहां से वी प्रेस कर लेते हैं अभी हम पैमेंट बाउचर में है ठीक है यहां पर debit आ रहे और इसको हम under fixed asset डालेंगे क्योंकि furniture account fixed assets होता है इंटर करके नीचे आएंगे यहां पर इंटर करते हुए आ जाएंगे pin code होगा जो भी डालना है डाल देंगे यहां पर accept करा लेंगे इसको तो accept कराएंगे तो furniture जितने का भी होगा जैसे suppose कि यह 50,000 का furniture खरीदा है तो यहां 50,000 हम debit कर देंगे इसके बाद से हम cash चे payment कर रहे हैं कि check से payment कर रहे हैं यह हमें देखना है तो हम अगर cash payment कर रहे हैं तो यहां cash हो जाएगा अगर check से payment कर रहे होंगे तो check डाल देंगे और यहां पर आकर के डाल देंगे furniture bought for business worth rupees 50,000 तो यह डाल दिया हमने इस तरह से करके हम यह entry बना सकते हैं payment voucher की और यहां accept करा लेंगे इसको तो यह हमरा accept हो गया अब इसको हमें देखना है तो फिर वहीं day book में जाना होगा यहां से देखिए day book में मैं जाता हूँ यहां पे depress करता हूँ फिर एक बादडी प्रेस करेंगे तो यहां day book में आ गया है अब देखिए सबसे उपर वाला furniture अकाउंट जो है यह हमारा entry वाला है तो यहां पे क्लिक कीजिए और अगर print कराना चाहते है और alt के साथ पी दबाइए तो यह print हो जाएगा और print होकर कुछ इस तरह से आएगा यह print हो रहा है भी यह देखिए यह कुछ इस तरह का report आएगा आपके पस तो यह देख सकते हैं आप कि कैसे यह हम कर सकते हैं उम्मीद है कि यह चोटे से वीडियो से आपको payment voucher की entry कम से कम शुरूआत कैसे करनी है यह बात जरूर समझ मे आजाएगी और वीडियो अच्छे लगए तो शेयर कीजिए थैंक यू फर वाचिंग देस वीडियो